Class nine math chapter seven triangles exercise seven point one का क्वेश्चन नंबर सेवन है। A B is a line segment and P is its mid point. A B एक लाइन सेगमेंट है और पी उसका मिड पॉइंट है। D and E are point on the same side of A B such that angle B A D is equal to angle A B E और angle E P A is equal to angle D P B. ये फिगर दे रखी है हमें, शो करना है हमने triangle D A P congruent to triangle E B P. एक तो ये शो करना है और दूसरा शो करना है हमने A D is equal to B E. ठीक है, अब देखो इसको पहले फिगर से हम इसको समझते हैं। देखो ए बी एक लाइन सेगमेंट है और पी इसका मिड पॉइंट है, यानी कि पी बिल्कुल बीच में है, यानी कि ए पी और पी बी इक्वल है। ठीक है, ए बी एक लाइन सेगमेंट है और पी इसका मिड पॉइंट है। अब क्या लिया उसके बाद हमने, और इसने क्या कहा, ये देखो ये फिगर बना रखी है इसने, और इसने कहा है ये वाला एंगल है जो, यानी कि बी बी ए डी ये वाला एंगल और A B E, A B E ये वाला एंगल और ये दोनों एंगल क्या हैं, इक्वल हैं। इसने कहा है ये दोनों एंगल इक्वल हैं। और क्या कहा है इसने, E P A, E P A ये वाला एंगल और डी पी बी ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल भी इक्वल हैं। ये क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है, फिगर में हमें दिया हुआ है और हमने प्रूव करना है कि D A P, D A P ये वाली ट्रायंगल, ठीक है, ये वाली ट्रायंगल डी ए पी किसके कॉन्ग्रेंट है, ई बी पी ये वाली ट्रायंगल है जो, ठीक है, इन दोनों ट्रायंगल को हमने कॉन्ग्रेंट प्रूव करना है। तो अगर बात करें हम D A P, D A P, तो अगर इस एंगल को भी हम, ये एंगल देखो, ये एंगल और ये एंगल इक्वल है, तो ये एंगल रह गया बीच में, ये पूरा एंगल आना चाहिए था, ठीक है। ऐसे ही ई बी पी में भी ये पूरा एंगल आना चाहिए था। तो क्या करेंगे, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स में किया था बिल्कुल वैसा ही है, ये एंगल बीच में आ रहा है, इस एंगल को इन दोनों एंगल में क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है, क्योंकि ये हमें गिवन है। तो कैसे करना है इसको, angle E P A is equal to angle D P B, ये गिवन था, ठीक है, ये क्या था हमें गिवन था, यही गिवन लिखा है हमने। अब क्या करेंगे, ऐड कर देंगे ये बीच वाला एंगल इन दोनों में, ठीक है, adding E P D adding angle E P D on both side we have. दोनों तरफ इधर भी angle E P D add कर दो और इधर भी angle E P D add कर दो, ठीक है। जब इसमें angle E P D add किया तो देखो ये क्या बन जाएगा, पूरा एंगल ये पूरा बन जाएगा ए पी डी, ये ऐसे ये पूरा ये बन जाएगा एंगल, ठीक है। जब ये एंगल इस एंगल में जब ये वाला एंगल ऐड होगा तो ये पूरा ऐसे एंगल बन जाएगा, यानी कि ए पी डी बन जाएगा। तो ए पी डी लिख दिया इसकी जगह, ठीक है। ऐसे ही जब इस एंगल में ये वाला एंगल ऐड होगा तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरा बन जाएगा, यानी कि बी पी ई बन जाएगा, ठीक है। ये वाला एंगल क्या बन जाएगा, बी पी ई, ठीक है। इसको हमने फर्स्ट मान लिया, मानना है तो। अब हमने प्रूव करना है, जो प्रूव करना है वो दोनों ट्रायंगल अब हम ले लेंगे, ट्रायंगल डी ए पी और ट्रायंगल ई बी पी, ये दोनों हम ट्रायंगल ले लेंगे, इन ट्रायंगल डी ए पी और ई बी पी। अब जो हमें गिवन है वो हम लिख लेंगे। क्या क्या देखो, इन जो ये पांच हमारे पास रूल थे इनमें से हम देखेंगे कि कौन सा रूल लग रहा है। साइड एंगल साइड है, एंगल साइड एंगल है, एंगल एंगल साइड है, या साइड साइड साइड, या आर एच एस, कौन सा रूल लगेगा। देखो अब ये तो हमें अभी अभी हमने प्रूव किया है फ्रॉम वन, ये हमने लिख दिया कि ये वाला एंगल, ये सारा एंगल, अगर इस ट्रायंगल की बात करें, ये वाला एंगल और इस ट्रायंगल की बात करें दूसरी की, ये वाला एंगल, ये दोनों एंगल हो गए इक्वल, ठीक है। दो अलग अलग ट्रायंगल थी, उन दोनों के करस्पॉन्डिंग एंगल क्या हो गए, इक्वल। और क्या हुआ अभी, ए पी और बी पी इक्वल है, ए पी और बी पी इक्वल है क्योंकि पी इसका मिड पॉइंट है, तो हम A P is equal to B P, क्यों, रीज़न क्या देंगे, P is a mid point of line segment A B, P mid point है तो ए पी और पी बी इक्वल हो जाएंगे, तो एंगल करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो गया, करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल होगी। अब क्या बचा, ये एंगल साइड और एक एंगल अगर और इक्वल हो जाए तो ये पहले से ही गिवन था हमें, ये वाला एंगल, ठीक है, पहले से ही गिवन था, इक्वल था ये, तो D A P angle D A P is equal to angle E B P, ठीक है। देखो ये एंगल पहले से ही इक्वल था, ये हम ऐसे भी लिख सकते हैं गिवन, ठीक है, क्योंकि देखो डी ए पी ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल था, तो हमने इसको ले लिया डी ए पी, पूरा आगे तक नहीं गए, यहाँ तक भी ले सकते हैं, बात तो वही है। डी ए, वैसे तो डी ए हमें ये दे रखा था, डी ए पी ये वाला एंगल, और दूसरा कौन सा था, ई बी E B P, ये दोनों एंगल क्या हो गए, इक्वल हो गए। ये पहले से ही हमें क्या था, गिवन था, ठीक है। तो ये है एंगल, ये है साइड, ये है angle, angle side angle congruence rule हमने लगा दिया, तो दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगी, कॉन्ग्रेंट हो जाएंगी। Triangle D A P congruent to triangle E B P, दोनों कॉन्ग्रेंट हो गई, ठीक है। ये हमने प्रूव करना था, प्रूव कर दिया। दूसरा पार्ट है A D is equal to B E, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट हो गई है तो इनके कोरस्पॉन्डिंग पार्ट भी इक्वल हो जाएंगे। Since triangle D A P congruent to triangle E B P, इसलिए क्या हो जाएगा, A D, A D is equal to B E, क्या लिख देंगे यहाँ पे, सी पी सी टी, ठीक है। इस तरह से ये क्वेश्चन हमने करना था। अब नेक्स्ट।